गुद मॉर्णिंग शिल्वेंग, हाव आई यू, कैसे हैं आप लोग, अच्छे हैं, गुड़, वेरी गुड़, चले आज हम एक नई राइम सीखते हैं, वेक अप, वेक अप का मतलब है, जाग जाना, नीन से जाग जाना, आईए हम इस पोएम को सीखते हैं वेक अप, वेक अप मिन्स जाग जाना, वेक अप, वेक अप, उठ जाईए, जाग जाईए, इट्स लवली डे, लवली मिन्स प्यारा, प्यारा दिन है, अच्छा दिन है, ओ प्लीज, गैट अप, करपया करके उठ जाईए, प्लीज मिन्स, करपया, रिक्वेस्ट के लिए हम करते हैं, and come and play, आईए और खेलिए, the birds are singing in the trees, पक्षी भी पेड़ों पर गा रहे हैं, singing means गाना, and you can hear the buzzing bees, buzzing means भिन बिनाना, मक्यों का, bees means मदु मक्ही, और आप मदु मक्हीों के बिन बिनाने को सुन सकते हैं, wake up, wake up, जागिये, उठ जाईए, it's a lovely day, एक प्यारा सा दिन है, oh please, get up, करप्या करके उठ जाईए, and come and play, आईए और खेलिए, it's much to lay, to lie in bed, बिस्तर पड़े पड़े, बहुत देर हो चुकी है, So hurry up, you sleepy head, इसलिए, so away व्यक्ती, आप जल्दी से उठ जाईए, जल्दी कीजिए, wash and dress and come and out, ना ये धोईए, कपड़े पहन कर बाहर आ जाईए, everyone is up and about, पर ते एक व्यक्ती जो है, जाग चुका है, बिस्तर छोड़ चुका है, up and about, यानि कि बिस्तर पर ने पड़े होना, the horses, the ducks and the sheep, सभी जगएं हैं, cow, गाएं, horses, घोड़े, ducks, बतकें and the sheep और भेड़ें, the tiniest chicken, cheap, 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 और सबसे छोटा chicken, यानि कि चूजा, वो भी cheap, cheap की आवाज कर रहा है, wake up, उठ जाएए, अब आप इसको singing भी कर सकते हैं, मेरे साथ साथ गाएंगे, पीछे पीछे, wake up, wake up, it's a lovely day, oh please get up and come and play, the birds are singing in the sea, and you can hear the birds, wake up, wake up, it's a lovely day, oh please get up and come and play, it's much too late to learn and play, so hurry up, keep your head, wash and dress and come and out, everyone is a man above, the cows, the horses, the dogs and the sheep, the tiniest chicken, cheap, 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 wake up, wake up, wake up, exercises करते हैं, reading is fun में, first question है, what do you think birds say to each other in the morning, सुभे के समय पक्षी एक दूसरे को क्या कहते हैं, क्या सोचते हैं आप, answer है, I think birds say good morning to each other, मैं सोचता हूँ कि पक्षी एक दूसरे को good morning कहते हैं, second question है, who are already awake, कौन पहले ही जाग चुका है, answer, birds, bees, cows, horses, duck, sheep and chickens are already awake, third question है, which creature wake up in the morning before the child does, बच्चे के उठने से पहले, कौन से पराणी सुभे जाग जाते हैं, answer, birds, bees, cows, horses, ducks, sheep and chickens wake up in the morning before the child does, बच्चे के उठने से पहले, पक्षी, मदु मक्खिया, गाएं, गोड़े, पत्तकें, भेड़ें और चूजें, ये जाग गए हैं, अब दूसरी एक्सेसाईज, लेट्स राइट में, connect the pairs of sentences, below using and or but, नीचे दिये गए sentences को, and or but का use करके जोड़ना है, बच्चों and का मतलब होता है हिंदी में और, और and से उन दो या दो से ज़्यादा sentence को जोड़ा जाता है, जिसमें हमें और information दी जा रही होती है, और सूचना, और कोई जानकारी हमें दी जा रही होती है, ऐसे sentence को हम end से जोड़ते हैं, और but का मतलब है किन्तू लेकिन, but का use हम वहाँ करते हैं, contrast के लिए, जहां दो या दो से ज़्यादा वाक्यों में भेद परकट हो रहा हो, वहाँ use करते हैं, चलिए देखते हैं, first two sentences है, it is time to get up for school, दूसरा sentence है, I want to sleep for some more time, तो पहले sentence का मतलब है, school जाने के लिए time हो गया है, उठने के लिए, और दूसरे वाक्य का मतलब है, कि मैं और ज़्यादा सोना चाहता हूँ, तो दोनों वाक्यों में बच्चों विरोध है, contrast है, इसलिए हम इनको end से जोड़ेंगे, sorry, sorry, end से नहीं, but से जोड़ेंगे इनको, शीला गॉट सम चॉकलेट्स फोर हर बर्डे, शीला को उसके जनम दिन के लिए, कुछ चॉकलेट मिली, शी गॉट सम न्यू क्लॉज टू, वह उसे नए कपड़े भी मिले हैं, तो इन वाक्यों में जो हैं, और इनफॉर्मेशन दी गई है, तो इसलिए इन दोनों को हम एंड से जोड़ेंगे, शीला गॉट सम चॉकलेट्स फोर हर बर्डे, एंड शी गॉट सम न्यू क्लोज टू, थर्ड पेर में चलते हैं, एवरिवन हैस गॉन टू स्लीप, परतेग वेक्ती सो चुका है, तो इन दोनों वाक्यों में भी कंट्रास्ट है, इसलिए हम इन दोनों वाक्यों को भी बड़ से जोड़ेंगे, एवरिवन हैस गॉन टू स्लीप, बट आई वान्ट टू रीड माई बुक, नेक्स्ट पेर में चलते हैं बच्चो, राजू प्लेज क्रिकेट, इसलिए इनको हम एंड से जोड़ेंगे, क्योंकि इन में कंट्रास्ट नहीं है, भेद नहीं है, राजू प्लेज क्रिकेट, एंड ही आलसो प्लेज होकी, फिलिंग दे ब्लैंक्स एक्जामपल गिवन बिलो, नीचे जो एक्जामपल दिया गया है, उसके आधार पर हमें फिलिंग दी ब्लैंक्स पूरे करने हैं, एक्जामपल है, टाइनी, टाइनियर, टाइनेस्ट, बच्चों ये होते हैं, एक्जेक्टिव्स, इनको एक्जेक्टिव कहते हैं, विसे इस्ता बताने वाले सब्द, टाइनी का मतलब छोटा, टाइनियर और छोटा, और टाइनियस्ट, सबसे छोटा, तो इसी एक्जामपल का प्रियोग करते हैं हम, नीचे देखेंगे, पहला दिया है, बिग, इसके साथ आएगा बिगर, बिगेस्ट, बिग मिन्स बड़ा, बिगर और बड़ा, बिगेस्ट सबसे बड़ा, स्लीपी, स्लीपियर, स्लीपियस्ट, आगे देखते हैं, लेट, लेटर, लेटेस्ट, राउंड, राउंडर, राउंडेस्ट, स्मॉल, स्मॉलर, स्मॉलेस्ट, Good, Better, Best Good means अच्छा, Better means और अच्छा, Best means सबसे अच्छा Okay बचो, आपने poem भी सीख लिए और इसकी जो exercise है वो भी सीख लिए अब आप एक काम करेंगे, ड्राइंग करेंगे और ड्राइंग में बनाएंगे आप जो है morning scene सुबे का द्रस्थे बनाएंगे सुबे उक्तावा सूर्ये और पेड, पोधे, पहाड, पश्चु पकसी जैसा कि आपने इस poem में सीखा है वैसी ड्राइंग करेंगे आप अच्छा लगा बच्चो? Okay, till then, बाई बाई